Hi guys, welcome or welcome back to my channel and if you're new, please consider subscribing before you exit this video. That being said, let's just dive right into it. आज मैं 2019 में आई हुई Spanish social science fiction horror film the platform को एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। इसकी IMDb rating 7 out of 10 है, ये रॉटन टोमेटो पे 79 परसेंट फ्रेश है और इसका मेटाक्रिटिक स्कोर 73 परसेंट है। ये मूवी आपको नेटफ्लिक्स पे देखने को मिल जाएगी। मूवी की शुरुआत होती है ऐसे सेटिंग को दिखाते हुए जहाँ सारे लोग काफ़ी ज़्यादा बिजी होते हैं खाना बनाने में और उनको ध्यान से प्लेट में रखने में। वहाँ एक थोड़ा सा ज़्यादा उम्र का एक आदमी सूट पहना हुआ हमको पूरी जगह का प्रिपरेशन चेक करता हुआ दिखाया जाता है पूरे स्पेस में घूमते हुए। वहाँ हमको अलग अलग तरह से मीट, फ़िश, फ्रूट्स, डेजर्ट और वाइन्स बनाते हुए दिखाया जाता है। जहाँ ये सब बन रहा होता है, इस जगह का नाम प्लेटफॉर्म ज़ीरो बताया जाता है। उन लोगों को इसीलिए काम पे रखा हुआ होता है जिससे कि वो लोग काफ़ी ध्यान से प्लेटफॉर्म वन और उसके आगे के लोगों के लिए खाना बना सकें। आगे हमको एक आदमी उठता हुआ दिखाते हैं जो एक कमरे में होता है जो पूरा कंक्रीट से बना हुआ है। उसको उठते ही एक बूढ़ा आदमी दिखाई देता है और वो उसको बताता है कि वो लोग प्लेटफॉर्म नंबर 48 में हैं और आज महीने का पहला दिन है। वो उसको आगे बताता है कि प्लेटफॉर्म वन से लेके 47 के लोगों ने जो भी खाना बचाया हुआ होगा उन्हें वही खाना होगा। वो आदमी उठ के उस बूढ़े आदमी के पास जाता है हैंडशेक करने के लिए और वो उसको अपना नाम गोरिंग बताता है। उल्टा हैंडशेक करने की जगह वो बूढ़ा आदमी उसको रिस्पॉन्स देता है कि वो अपने वापस जगह पे जाके बैठ जाए। उसको लगता है कि गोरिंग वहाँ पे ज़्यादा टाइम तक नहीं टिकेगा क्योंकि वो कुछ ज़्यादा ही फ्रेंडली है। उसके बाद वो उसको अपना नाम ट्रमागासी बताता है। हर एक महीने के बाद रूममेट्स अलग अलग प्लेटफॉर्म में जाते हैं शफल होके। जब खाने का समय होता है तब एक प्लेटफॉर्म खाने से भरा हुआ जो बेसिकली लेफ्ट ओवर होता है वो नीचे आता है। ट्रमागासी सरप्राइज होता है ये देख के कि अभी भी बचा हुआ है एक बॉटल में वाइन। गोरिंग ये सब देख के बहुत ही ज़्यादा डिस्गस्ट हो जाता है और वो खाना नहीं खाता। उसको एक साफ पड़ा हुआ एप्पल दिखाई देता है तो वो उसको बाद में खाने के लिए अपने पास रख लेता है। जब उस प्लेटफॉर्म को नीचे जाने का बारी आता है तब ट्रमागासी उस वाइन की बॉटल को खाली करता है, उसके मुंह में जो बचा हुआ वाइन होता है उसको वो स्पिट करता है और आगे बॉटल को नीचे की तरफ फेंक देता है। प्लेटफॉर्म के नीचे जाने पे कमरा धीरे धीरे से गर्म होने लगता है काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर पे। ट्रमागासी वहाँ काफ़ी पहले से रह रहा होता है तो वो गोरिंग को बोलता है कि कमरा इसलिए ठंडा और गर्म होता है क्योंकि उसने अपने पास कुछ ना कुछ रखा हुआ होगा, जैसे कि अभी उसने अपने पास एक एप्पल रखा हुआ था और मुझे लगता है कि ऐसे शायद खाना रखना अपने पास अलाउड नहीं है। गोरिंग वहाँ, जिसको द होल बोला जाता है, इसलिए आया होता है क्योंकि उसको एक तो अपनी स्मोकिंग छोड़नी होती है और उसको एक बुक को भी पढ़ना होता है। अगले दिन भी ट्रमागासी सेम चीज़ करता हुआ दिखता है और वो बचा हुआ खाना खाता है। वो गोरिंग को बोलता है कि उसने गलती से किसी को फ्रस्ट्रेशन में मार डाला था क्योंकि उसने उसका टीवी फेंक के तोड़ दिया था, तो उसने एक सेल्फ शार्पनिंग नाइफ लेके उसको, जो उसको हम समुराई प्लस बोलते हैं, उसको लेके वो उसको मार डालता है।
अथॉरिटी ने उसको दो ऑप्शंस दिए थे, या तो वो उसको पागल खाने भेज देंगे या फिर वो उसको द होल में भेज देंगे। अब उसने क्या चूज़ किया ये तो हमको मालूम ही चल जाता है देख के कि वो एग्जैक्टली है कहाँ पे। गोरिंग उसको पूछता है कि ये जो द होल है वो कितना गहरा है। तब ट्रमागासी उसको बोलता है कि वो प्लेटफॉर्म 132 तक गया हुआ है शफल होके, मगर वो आगे के फ्लोर्स भी हैं जिसको उसको देखा था उसने नीचे जाते हुए। गोरिंग उसको आगे दिखाता है कि जब वो इस द होल में आया था तब वो अपने साथ क्या लेकर आया है। वो अपने साथ और कुछ नहीं, वो वाली बुक लेकर आया था जो उसको पढ़ना था। अब ट्रेमागासी उसको दिखाता है कि वो अपने साथ क्या लेकर आया है और वो वही नाइफ होती है समुराई प्लस जो उससे उसने उस आदमी का खून किया था। अगले दिन फिर से हमको ट्रमागासी को खाना खाते हुए दिखाया जाता है। इस बार गोरिंग डिसाइड करता है कि वो भी खाना खाएगा। एक और दिन किसी तरह से निकलता है और ट्रमागासी हमें समुराई प्लस के बारे में ब्रैक करता हुआ दिखाया जाता है। तभी ऊपर से एक आदमी नीचे गिरता हुआ आता है, एज के पास टकराता है जहाँ पे गोरिंग खड़ा हुआ होता है। उसके वहाँ से बॉडीज कंटिन्यूसली प्लेटफॉर्म से गिर रहे होते हैं और इस पर्टिकुलर बॉडी के गिरने की वजह से गोरिंग के फेस पे पूरा खून लग जाता है। शौक में गोरिंग ट्रमागासी को अक्यूज करता है कि उसने शायद अपने रूममेट को भी मार के खा लिया होगा जब वो प्लेटफॉर्म नंबर 132 में फंसा हुआ था सर्वाइव करने के लिए। उनकी लड़ाई होने लगती है और इसके बीच में प्लेटफॉर्म नीचे आता है और उसके बीच में एक औरत बैठी हुई हमको दिखाई देती है। ट्रमागासी उस औरत को मेहरू करके बुलाता है। ट्रमागासी बताता है कि मेहरू महीने के एंड में आते आते अपने रूममेट को मार देती है और वो ऐसा इसलिए करती है जिससे कि वो नीचे प्लेटफॉर्म में जा सके अपने बेटे को ढूंढने के लिए। ट्रमागासी हिंट करता है कि शायद वो जो आदमी ऊपर से गिरा था वो मेहरू का ही हो सकता है विक्टिम हो। वो आगे बोलता है कि प्लेटफॉर्म 132 में सर्वाइव करने के लिए उसने और उसके रूममेट ने एक मरे हुए आदमी का शरीर खाया था और उसके बाद क्रेडिशंस की वजह से उसके रूममेट को वहां से जाने दिया गया था। मेहरू को प्लेटफॉर्म 49 के लोग हैरास कर रहे होते हैं और कुछ सेकंड्स के बाद हमको दो आदमी लोगों के चिल्लाने की आवाज़ आती है। मेहरू वापस से प्लेटफॉर्म पर चढ़ के नीचे जाने लगती है। गोरिंग अपने बुक ट्रमागासी के लिए पढ़ता है और दोनों महीने के आखिर तक एकदम आराम से अपना गुजारा करते हैं। आगे चल के ट्रमागासी प्रे करने लगता है कि उसके बाद जब दोबारा से सारे रूममेट्स को शफल करके अलग अलग प्लेटफॉर्म पे भेजा जाएगा तब उसको गोरिंग के साथ ही रहने दिया जाए क्योंकि उसको उसकी काइंडनेस अच्छी लगी थी। महीने के एंड आते आते वहाँ पे स्लीपिंग गैस की वजह से वो दोनों को नींद आ जाती है। अगले महीने में गोरिंग की नींद खुलती है और वो अपने आप को एक बेड से बंधा हुआ पाता है और ट्रेमागासी के हाथ में वही वाला समुराई प्लस वाला नाइफ होता है। वो दोनों इस बार प्लेटफॉर्म नंबर 171 में होते हैं जहाँ पे मोस्ट लाइकली खाना आने वाला है नहीं। ट्रिमागासी गोरिंग को प्रॉमिस करता है कि वो सात दिन तक उसको नहीं खाएगा जितनी भी चाहे उसको भूख लग रही हो।
आठवें दिन आते आते उसको भूख की वजह से वो गोरिंग के पैर को काट के खाने लगता है। वो उसको अपना लिटिल स्नेल तक बुलाने लगता है। मेहरू तभी उस पर अटैक करती है और गोरिंग को वहाँ से छुड़ा देती है। उसके बाद गोरिंग ट्रिमागासी को मार डालता है और वो दोनों उसका फ्लेश खा के थोड़ा सा सर्वाइव करने का सोचते हैं। मेहरू गोरिंग को फ़र्स्ट एड करती है और नीचे प्लेटफॉर्म में बैठ के जाने लगती है अपने बेटे को ढूँढने के लिए। गोरिंग अगले महीने तक ट्रिमागासी की सड़ी हुई बॉडी का फ्लेश खाते हुए गुजारता है ज़िंदा रहने के लिए। जिस दिन उसका फिर से ट्रांसफ़र होने वाला दिन आने वाला होता है, उसके एक रात पहले जब स्लीपिंग गैस वहाँ पे फिर से भरने लगती है, तब वहाँ पे ट्रेमागासी उसको हॉन्ट करने के लिए आता है और बोलता है कि वो दोनों एक्चुअली में एक जैसे ही हैं। तीसरे महीने में गोरिंग जब उठता है तो उसको एक फेमिलियर इंसान दिखाई देता है। उसको इनुग्विनी और उसका डॉगी रैमसीज द सेकेंड वहाँ पे मिलते हैं। वो वही होती है जिसने गोरिंग का इंटरव्यू लिया था उस होल में आने से पहले। वो लोग इस बार लेवल थर्टी थ्री पे होते हैं। इनोगुएरी प्लेटफॉर्म के इक्विलिब्रियम को बैलेंस रखने के लिए डिटर्मिन्ड होती है और वो चाहती है कि हर एक इंसान 200 फ्लोर तक के लोगों को इक्वल खाना मिले। इससे गोरिंग डिसएग्री कर रहा होता है क्योंकि उसने प्लेटफॉर्म 171 में ऐसी चीज़ें देखी हुई होती हैं जिससे उसको आइडिया होता है कि शायद ऐसा होना पॉसिबल ना हो। पहले वो खाने के लिए अपने डॉग के साथ बैलेंस जिससे मेंटेन कर सके, वो करने की कोशिश करती है। ऑल्टरनेटिवली खाना खा के एक दिन उसको देती है और एक दिन खुद खाती है। इनफैक्ट वो अपने नीचे वाले फ्लोर के लोगों को भी सेम चीज़ करने के लिए बोलती है। कोई उसकी बात सुन नहीं रहा होता है और गोरिंग धमकाता है उन लोगों को कि अगर वो लोग को खाना नहीं शेयर करेंगे दूसरों के साथ तो वो सबके लिए खाना बर्बाद कर देगा। ऐसा होने के बाद उसकी बात सब सुनने लग जाते हैं। आगे टेंशन तब बढ़ जाती है जब मिहरू प्लेटफॉर्म थर्टी थ्री पे आती है। वो बेहोश होती है और उसको काफ़ी ज़्यादा चोट आई हुई होती है। वो लोग मिहरू को उठा के साइड में बेड पे ला के रखने लगते हैं और उसके बीच में वो लोग रैमसीज पे ध्यान ही नहीं देते। गोरिंग रूम टेम्परेचर को एकदम से गिरता हुआ अचानक नोटिस करता है और वो रैमसीज को मीट खाता हुआ देखता है और वो उससे उस मीट को खींच के वापस होल में नीचे फेंक देता है। जब उसको होश आता है, तब वो रैमसीज को खाने की कोशिश करती है, जिसकी वजह से पूरे ज़मीन पे खून और उस डॉगी के गट्स फैले हुए होते हैं। इसके बाद मिहरू प्लेटफॉर्म से नीचे जाने लगती है और इनुगुइरी बोलती है कि उसको टर्मिनल कैंसर है। इसके बाद वो बोलती है कि उस जगह टोटल 200 फ्लोर्स हैं और ये भी कि जो वहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन है, वो बच्चों को वहाँ पे आने को अलाउ नहीं करता है उस प्रोग्राम को ज्वाइन करने के लिए। वो मिहरू को अक्यूज करती है कि वो डिल्यूजनल है, जिसको एशियन मैरिलिन मुनरो बनना था। चौथे महीने में जब गोरिंग की नींद खुलती है, वो टू हंड्रेड फ्लोर पे होता है। उसको मालूम चलता है कि इनुगिरी ने खुद को लटका के मार डाला है। वहाँ पे ट्रिमागासी और इनुगिरी उसको हॉन्ट करते हैं और इंसल्ट भी करते हैं। उसको बहुत ज़्यादा भूख लग रही होती है, वो फिर भी उसको नहीं खाता। इंस्टेड वो अपनी बुक के पेजेस खाने लग जाता है, जिसको वो साथ में लेकर आया था सर्वाइव करने के लिए। वो अपने आप को ज़बरदस्ती कंट्रोल करता है उस पेजेस की बुक खा के और महीने का एंड आते आते उसको हेलुसिनेशंस होने लगते हैं बहुत ही ज़्यादा बुरी तरह से, जब ट्रिमागासी और इनुगिरी दोनों खाने के लिए उसको परसुएट करने लगते हैं।
छठे महीने में जब उसकी नींद खुलती है तो उसको उसका नया रूममेट बहारात दिखता है प्लेटफॉर्म नंबर छः पे। बहारात अटेम्प्ट कर रहा होता है ऊपर चढ़ के जाने का, मगर गौरिंग उसको कन्विंस करता है कि ऊपर जाने की जगह नीचे की तरफ जाना ज़्यादा अच्छा रहेगा। वो दोनों मिलकर सबको कन्विंस करने लगते हैं कि वो लोग प्रॉपरली खाने को राशन करें और प्लेटफॉर्म 50 के नीचे के लोगों को भी खाने को मिलना चाहिए। तो इस वजह से वो 50 प्लेटफॉर्म के नीचे खुद ही जाके खाना डिस्ट्रीब्यूट करने लग जाते हैं। जो उनकी बात नहीं मान रहा होता है ना, उनको वो लोग वायलेंटली ट्रीट भी करते हैं। नीचे जाते जाते उनको एक इनमेट मिलता है जिसका नाम सीनियर बोरबैंग होता है। वो उसको बोलता है कि उनको एक पनाकोटा को नीचे पूरा का पूरा छोड़ के भेज देना चाहिए, जिससे कि वो उनको एक मैसेज भेजेंगे एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ। और नीचे जाते जाते उनको मिहारू दिखती है और वो उनकी लड़ाई हो रही होती है, जहाँ पे उसको कोई बार बार स्टैब कर रहा होता है। वो लोग उसकी मदद करने जाते हैं, मगर लेट हो गया होता है। कन्फ्रंटेशन के बीच में गोरेंग को भी चोट लगती है और बाहरात को तो बहुत ही ज़्यादा फेटल स्टैब वुंड आ जाता है। इसके पहले कि वो लोग प्लेटफॉर्म 250 और उसके नीचे जा सकें, इतनी सारी भयानक चीज़ें वो देख चुके होते हैं जो उनकी एक्सपेक्टेशंस के भी पार होती हैं। जब वो लोग नीचे तक आ जाते हैं तो वो नोटिस करते हैं कि प्लेटफॉर्म और नीचे जाना बंद हो चुका है, मगर जैसे ही वो लोग प्लेटफॉर्म से उतरते हैं वो प्लेटफॉर्म वापस से नीचे जाने लगता है। वो लोग नोटिस करते हैं कि ना ही वो लोग ठंड से फ्रीज हो रहे हैं और ना ही उन लोगों को गर्मी की वजह से फ्राई होने वाली फीलिंग आ रही है, जबकि उन्होंने एक पूरा का पूरा पैनाकोटा को अपने साथ लेकर आए थे। उनको मिहारू का गुम हुआ हुआ बेटा भी वहाँ पे मिलता है, जो असल में बेटा नहीं बेटी होती है। मिहारू ने पूरी मूवी में कुछ बोला ही नहीं होता है तो उनको मालूम ही नहीं चलता है उस बच्चे के आइडेंटिटी के बारे में। गोरेंग और बहारात उसको वो पैनाकोटा खाने को देते हैं क्योंकि उनको लगता है कि वो काफ़ी दिनों से कुछ नहीं खाया होगा। रात में उसको फिर से हैलुसिनेशंस होने लगता है ट्रिमागासी की तरफ से, जो वो उसको बार बार बहारात या उस लड़की को खाने के लिए बोल रहा होता है, बेसिकली इंस्टिगेट कर रहा होता है। इस पूरे हैलुसिनेशन की सबसे बुरी चीज़ ये होती है कि वहाँ पे सिर्फ ट्रमागासी नहीं होता है, बल्कि उसके साथ मिहारू और इनोगिरी दोनों वहाँ पे उसको इंस्टिगेट कर रहे होते हैं। जब गोरेंग की नींद खुलती है तब उसको बहारात खुद के खून में लथपथ दिखाई देता है, जिससे हमको मालूम चलता है कि शायद उसके फेटल स्टैब वुंड की वजह से वो बेचारा मर गया था। गोरेंग नीचे जाता है, जो काफ़ी ज़्यादा बड़ा सा स्पेस होता है, खाली सा, और वहाँ की लाइट सिर्फ इतनी ही होती है जो ऊपर वाले कमरे से आ रही होती है, जिससे कि आपकी जो विजिबिलिटी है बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड होती है। वहाँ पे हैलुसिनेशन के पार्ट में ही ट्रिमागासी उसको वेलकम करता है एक डार्क से स्पेस में जो प्लेटफॉर्म के बियॉन्ड होता है। उसको रियलाइज होता है कि गोरेंग उस लड़की को एड करने का और उसको आगे कोई ज़रूरत नहीं है जब वो ऊपर वापस जाएगा। गोरेंग ट्रिमागासी को सबसे नीचे वाले फ्लोर में ज्वाइन करता है। गोरेंग उसको बोलता है कि ट्रिमागासी अब उसको कभी भी लिटिल स्नेल नहीं बुलाएगा। गोरेंग उस लड़की को प्लेटफॉर्म के ऊपर ही छोड़ देता है एज अ मैसेज वहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन के लिए कि वहाँ पे कुछ ना कुछ गड़बड़ हो रहा है एंड वहाँ पे एक बच्चा भी है जो एक्चुअली में उनके प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए अलाउड नहीं होता है, और मूवी वहीं पे ख़त्म हो जाती है। अगर आपको इस मूवी की एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो do leave a like, subscribe to my channel, it will help me a lot. Thanks for watching, bye.